हरिओम दोस्तों, मैं Yog Guru Dr Amit Agarwal अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी दर्शकों का स्वागत करता हूँ। आज आप लोगों के लिए फिर एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय, घुटना दर्द। घुटना दर्द पर हम पहले भी बात कर चुके हैं। ऑलरेडी दो वीडियो, Part 1 और Part 2 अपडेट हैं, उन वीडियो को आप देख सकते हैं। पहले वीडियो में हम लोगों ने बात की थी कुछ कारणों पर और घरेलू उपचार पर, और Part 2 दूसरे वीडियो में बात की थी कुछ 5 खास घुटनों के दर्द के लिए योगाभ्यास की। Part 2 की वीडियो पर 7 लाख से अधिक लोग वीडियो को देख चुके हैं और काफ़ी लोगों ने बहुत अच्छे अनुभव शेयर किए हैं, काफ़ी लोगों को बहुत फ़ायदा हुआ है और जो लोग भी इसको नियमित कर रहे हैं उनको भी निश्चित फ़ायदा होगा। आज हम घुटने दर्द पे ही आपको कुछ खास पॉइंट्स बताने वाले हैं, जिससे ऐसे लोगों को जिनके घुटनों के दर्द की शुरुआत हुई है उनको तो लाभ होगा ही होगा, और जो पुराने पेशेंट हैं, क्रॉनिक पेशेंट हैं, अगर वो लोग भी इस पॉइंट्स को अप्लाई करते हैं तो उन लोगों को भी निश्चित लाभ होगा। आगे बात करने से पहले अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल सब्सक्राइब करिए और चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन जरूर प्रेस करिए, जिससे आप तक लगातार मेरी नई वीडियोस पहुंचती रहें। तो आइए बात करते हैं घुटना दर्द की, वो कौन से खास पॉइंट्स हैं जिनको हम अगर नियमित दिनचर्या में अप्लाई करते हैं तो घुटने के दर्द से काफ़ी हद तक राहत पा सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो मेथी की स्ट्रिप तैयार की है। ये देखिए, ये मेथी दाना मैंने नॉर्मली ये पेपर टेप मार्केट में अवेलेबल है, आराम से सर्जिकल शॉप पर या मेडिकल शॉप पर पेपर टेप मिल जाता है। इस टेप को आप लेकर इस टेप को फाड़िए और इस पे नॉर्मली मेथी दाना आप फैलाकर और उस पे टेप पे चिपका लीजिए। अब ये आपकी मेथी स्ट्रिप तैयार है। अब इनको देखिए आपको कैसे अप्लाई करना है। हमारा जो लेफ्ट हैंड और राइट हैंड, दो हाथों में, दोनों ही हाथों में हम लोगों के बीच की जो फिंगर है, हम कह सकते हैं एक रिंग फिंगर और एक मिडिल फिंगर, ये आपकी दो फिंगर जो मिलती हैं। इसी तरह राइट हैंड में भी आपके मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर, इन दोनों फिंगर के बीच का जॉइंट आपका घुटनों का जॉइंट कहलाता है, नी जॉइंट कहलाता है। देखिए एक बार फिर देख लीजिए, आपका रिंग फिंगर, मिडिल फिंगर, इसी तरह राइट हैंड में आपका रिंग फिंगर का मिडिल जॉइंट और मिडिल फिंगर का मिडिल जॉइंट। ये आपके 4 पॉइंट्स हो गए घुटनों के दर्द के, खास पॉइंट्स हैं, कॉरेस्पॉन्डेंट पॉइंट्स हैं। अगर इन पे आप मेथी की स्ट्रिप अप्लाई करते हैं तो जिनके घुटनों की दर्द की शुरुआत है विद इन 24 आवर्स, 48 आवर्स में ही उन्हें रिलैक्स फील होगा।
घुटनों के दर्द में सूजन कम होगी, चलने पे दर्द कम होगा, घुटनों को मोड़ के बैठने की स्टिफनेस आ जाती है, हम लोग ज़्यादा देर घुटने मोड़ के बैठ नहीं पाते। तो शुरुआत जो होती है उस स्थिति में जब हमें इंडिकेशन मिल जाता है कि हमारे घुटनों के दर्द की शुरुआत हो चुकी है, तो वो लोग इस स्ट्रिप को ज़रूर अप्लाई करें कि वो बहुत ही जल्द इन घुटनों के दर्द से छुटकारा पा लेंगे। और साथ में जो वीडियो Part 2 मैंने आपको बताई जिसमें घुटनों के लिए 5 महत्वपूर्ण योगाभ्यास बताए हैं, उनको भी साथ में करिए तो आपको जल्दी लाभ मिलेगा। तो देखिए ये आपको ये जो मेथी स्ट्रिप है इसको किस तरह बांधनी है। ये आपने बीच के जॉइंट पर, रिंग फिंगर पर ये देखिए मैंने बीच के जॉइंट पे, इसी तरह दूसरा लीजिए और ये मिडिल फिंगर पर लपेट लीजिए। ये देखिए, ये मैंने लेफ्ट हैंड में मिडिल फिंगर और रिंग फिंगर के दोनों मिडिल जॉइंट्स पर मेथी स्ट्रिप जो तैयार की थी वो दोनों बांध ली। देखिए लेफ्ट हैंड में तो बांधनी ही बांधनी है, ज़रूर बांधनी है। लेफ्ट हैंड हमारा फ्री रहता है, हमारे आराम से इसको बांधकर हम अपनी वर्किंग या काम कर सकते हैं। राइट हैंड में थोड़ी प्रॉब्लम्स होती है, तो कोशिश करिए कि इन स्ट्रिप को 16 से 18 घंटे बांधनी है और राइट हैंड में आप अपने काम को निपटाकर रात में सोते समय स्ट्रिप बांध लीजिए और सुबह को खोल दीजिए। लेकिन लेफ्ट हैंड की स्ट्रिप 16 से 18 घंटे ज़रूर बांधेंगे, ध्यान रखेंगे। और अगर इन स्ट्रिप को आप बीच-बीच में 8-10 बार दबाते रहते हैं, इन स्ट्रिप को आप लगातार अगर दबाते रहेंगे तो आप देखेंगे इसका फ़ायदा और ज़्यादा हो जाएगा। तो कोशिश करिए कि आप इसको स्ट्रिप बांधने के बाद थोड़ा सा समय निकालिए, हर घंटे आधे घंटे में जब याद आए तो इस स्ट्रिप को ऐसे अच्छे से पुश कर लीजिए, तो आप देखेंगे कि आपको घुटनों के दर्द में जो सूजन है, दर्द है, उनमें राहत मिलेगी। तो ये दो बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट्स, मेथी स्ट्रिप इसको बोलते हैं, और आपको राइट और लेफ्ट हैंड दोनों में बांधनी है। लेफ्ट हैंड में ज़रूर बांधेंगे और राइट हैंड वर्किंग के टाइम पे आप छोड़ सकते हैं। वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो लाइक करिए, शेयर करिए। धन्यवाद। हरिओम।